बॉलीवुड की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बाप का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जो बहुत जल्द रिलीज होने वाली है। 80s और 90s के सबसे बड़े action superstars Sanjay Dutt, Sunny Deol, Mithun Chakraborty और जैकी श्रॉफ एक ही फिल्म से धमाका करते नजर आने वाले हैं। बाप फिल्म को देखने का एक्साइटमेंट फैंस के बीच बहुत ही ज्यादा है और इस धमाकेदार फिल्म में जबरदस्त एक्शन और डायलॉग बाजी इन चारों कलाकारों के बीच देखने को मिलेगा। Mithun Chakraborty, Sunny Deol, Sanjay Dutt और जैकी श्रॉफ एटीज और 90s के दशक में कई सुपरहिट फिल्में दी हैं, जो एक्शन ड्रामा फिल्में हुआ करती थी, जो आज भी लोगों को उनकी फिल्में बहुत पसंद आती हैं। हिंदी सिनेमा के ये चारों महारथी अब एक साथ एक ही फिल्म बाप में नजर आने वाले हैं, जिसको देखने का क्रेज फैंस के बीच बढ़ता ही जा रहा है। बाप फिल्म का पोस्टर रिलीज हो चुका है, जिसमें संजय दत्त, सनी देओल, मिथुन चक्रवर्ती और जैकी श्रॉफ एक्शन अवतार में नजर आ रहे हैं। अहमद खान ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है, जो इससे पहले हीरोपंती और बागी जैसी एक्शन फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं। बाप फिल्म की शूटिंग खत्म हो चुकी है और इस फिल्म की शूटिंग का बीटीएस वीडियो रिलीज कर दिया गया है, जिसमें सनी देओल बड़े-बड़े बालों में बेहद खूंखार और खतरनाक नजर आ रहे हैं। संजय दत्त ताबड़तोड़ एक्शन करते नजर आ रहे हैं। मिथुन चक्रवर्ती की एंट्री एकदम स्टाइलिश अंदाज में दिख रहे हैं और जैकी श्रॉफ का किरदार बेहद दमदार दिखता है। आपको बता दें कि इस फिल्म में संजय दत्त का किरदार खलनायक फिल्म बल्लू से लिया गया है। सनी देओल का किरदार उनकी माइलस्टोन फिल्म अर्जुन से लिया गया है। मिथुन चक्रवर्ती येड़ा भगत जो साउथ इंडियन एडवोकेट का किरदार निभाएंगे और जैकी श्रॉफ अपनी पहली फिल्म हीरो का कैरेक्टर जय किशन के रोल में काफी तगड़ा एक्शन करते नजर आएंगे। बाप फिल्म एक जबरदस्त एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिसमें भरपूर डायलॉग बाजी होगी। रिपोर्ट के अनुसार फिल्म के क्लाइमेक्स की शूटिंग मुंबई के गोरेगांव स्टूडियो में 12 दिनों तक चली थी। सभी कलाकारों ने खुद स्टंट किए हैं। बहत्तर साल की उम्र होने के बावजूद मिथुन दा ने बॉडी डबल लेने से इनकार कर दिया था और सभी कलाकारों ने खुद से स्टंट परफॉर्म किया है। baap of all films 2023 के नवंबर में रिलीज हो सकती है। दोस्तों, क्या आप संजय दत्त, सनी देओल, मिथुन चक्रवर्ती और जैकी श्रॉफ की फिल्म बाप को देखने के लिए एक्साइटेड हैं या नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।